अस्सलाम वालेकुम everyone, hope you all are doing well. Welcome back to my channel Rabia's Diary. तो जी आज की वीडियो बहुत ही मज़े की होने वाली है क्योंकि ये आपको जितने भी ड्रेसेस नज़र आ रही हैं सारे मैंने सेल में से बाय किए हैं और मैं आप लोगों के साथ हर चीज़ शेयर करूँगी कि मैंने कितने discount में लिए हैं, कितने का ड्रेस कितने में मुझे मिला है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को एंड तक लाजमी देखें, बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप फटाफट से वीडियो देख लें। तो जी वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये है हमारा पहला ड्रेस। तो जी आपने वीडियो देख के सारे कपड़े देख के माशाल्लाह बोलते जाना, क्योंकि अगर तो नज़र लगी कपड़ों को फिर मेरे घर वालों ने मुझे लेके नहीं देने, तो मैं ये हरगिज़ नहीं चाहती। ये देखें जी वीडियो स्टार्ट होने से पहले ही मेरे पैकेट का ये बटन टूट चुका है, फिर भी मेहनत मुशक्क़त के साथ इसको खोल के मैं आप लोगों को दिखाऊंगी ज़रूर। ये शापर इस तरह से ढीठ हो चुका है जैसे आजकल के हमारे बच्चे ढीठ हैं। तो जी ये खुल गया। ब्लैक कलर का ये बहुत ही खूबसूरत सा ड्रेस है। निशात का ये ड्रेस है, थ्री पीस वूल की शॉल है, इसके साथ लीलन स्टफ़ है। ये भी मैंने सेल में लिया था जी। इसकी जो ओरिजिनल प्राइस है वो छः हज़ार पाँच सौ थी और मैंने इसको सेल में लिया चार हज़ार तीन सौ का। तो अब अब लोग खुद ही हिसाब लगा लें कि मैंने कितने पैसे बचाए एक ड्रेस के पीछे, क्योंकि ये मुझे discount में मिला। इस तरह से इसकी प्रिंटेड ऑल ओवर सी शर्ट है, ब्लैक इसके साथ ट्राउज़र है प्लेन, और ये इसके साथ पैचेज़ हैं स्लीव्स के लिए। ये आप लोगों ने खुद ही बाज़ार से लगवाने होते हैं। इस तरह से देखें कितना प्यारा लगेगा इसके साथ। इस तरह से रेड स्किन मल्टी टाइप का ये पैचेस है और ये साथ एक पट्टी है। ये आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, गले पे, बॉर्डर पे, कहीं भी लगा सकते हैं। और ये इसकी खूबसूरत सी प्रिंटेड शॉल है। प्लेन ड्रेसेस के साथ इस तरह से प्रिंटेड शॉल्स बहुत ही अच्छी लगती हैं। वूल की ये शॉल है और जो सूट है वो लीलन का है। इस तरह से इसके साइड पे ये बनाया है, ये मेरी मम्मा ने खुद बनाई है। इस तरह बने बनाए नहीं आए थे, धागे लटक रहे थे तो मेरी मम्मा ने इसका ये बनाया है। इस तरह से जी ये देखिए कितनी प्यारी प्रिंटेड इसकी शॉल है। और अब चलते हैं हम अपने दूसरे ड्रेस की तरफ। पहले मैंने आपको इसकी प्राइस बता दी इधर तो आपको नज़र नहीं आनी, फिर भी छः हज़ार पाँच सौ का ये ड्रेस था, मैंने चार हज़ार तीन सौ का लिया है। अब जी ये हमारा दूसरा ड्रेस है बीच ट्री का, ये भी हमने सेल में से ही लिया है। इसकी जो ओरिजिनल प्राइस है वो मुझे खुद भी नहीं याद, अभी देख के मैं आपको बताती हूँ। ये थ्री पीस ड्रेस है, फुल एम्ब्रॉयडरी, इसकी शॉल पे भी एम्ब्रॉयडरी है। इसकी जी है पाँच हज़ार नौ सौ नब्बे, मतलब छः हज़ार का ये ड्रेस था, ये हमने लिया है चार हज़ार का। तो जी ये बड़ा रीज़नेबल सा मिल गया क्योंकि ये फुल एम्ब्रॉयडर्ड सूट है, इसकी शॉल भी एम्ब्रॉयडरी वाली है वूल की। ये कैमल कलर का ड्रेस है, खद्दर स्टफ़ है इसका, प्लेन इस तरह से इसकी शलवार है और साथ ही एम्ब्रॉयडर्ड पैनल वाली इसकी शर्ट है। इस ड्रेस के साथ भी हमारी कंट्रास्ट में ही शॉल है, रस्ट कलर की इसकी शॉल है, कैमल कलर का ये ड्रेस है। ये मैं आपको पैनल खोल के दिखा रही हूँ। इस तरह से एम्ब्रॉयडर्ड पैनल्स हैं, इनको जोड़ के शर्ट का फ्रंट बनेगा। बैक इसकी प्लेन है, स्लीव्स भी इसके एम्ब्रॉयडरी वाले हैं, क्योंकि मैं एक एक चीज़ आपको खोल के नहीं दिखा सकती क्योंकि बाद जो ठपने थे मैं आप ही ने। तो जी ये देखिए इस तरह से इसकी शॉल है एम्ब्रॉयडरी वाली, एक साइड पे थोड़ा इस तरह से बॉर्डर है और दूसरी साइड पे ज़्यादा चौड़ाई में बॉर्डर है।
लंबी साइड्स पे है ये मतलब यूँ बॉर्डर बना हुआ है, इसके सेंटर में भी ये सारी एम्ब्रॉयडरी ही है। बहुत ही खूबसूरत सा सूट और बहुत रीज़नेबल मिल गया है। इस तरह से जी ये देख लें, ये सूट की पूरी लुक है। अगर आपको इनमें से कोई भी ड्रेस पसंद आता है तो मुझे ये बिल्कुल भी नहीं पता कि आपको अब मिलेंगे कि नहीं, क्योंकि जी जब सेल लगती है तो हर चीज़ बहुत जल्दी आउट ऑफ स्टॉक हो जाती है। अब ये आप लोगों की किस्मत है, आपको मिलेगा या नहीं। अगर आपको कुछ पसंद आता है तो ये हमारा जी ड्रेस है निशात का थ्री पीस वूलन शॉल है, इसके साथ भी ये फुल एम्ब्रॉयडरी वाला ड्रेस है। इसकी ओरिजिनल प्राइस है आठ हज़ार दो सौ नब्बे रुपये, ये भी मुझे सेल में मिला है छः हज़ार का। इधर भी जी इसकी ओरिजिनल प्राइस ही लिखी हुई है। निशात का ड्रेस है, क्योंकि निशात के ड्रेस वैसे ही थोड़े से एक्सपेंसिव होते हैं। पिंक कलर का ये ड्रेस है हमारा, यार्न डाइड है, ये थोड़ा सा मोटा कपड़ा है, कॉटन टाइप का ये कपड़ा है, सर्दियों में पहना जा सकता है। इस तरह से जी देखें, प्लेन इसका ट्राउज़र है, लाइनिंग में इसकी शर्ट है और ऊपर स्किन ब्लैक एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है इस तरह से। और जी इसकी शॉल मैं आपको अभी नहीं दिखा सकती क्योंकि इसकी शॉल मैंने बाज़ार दी हुई है लेस लगने के लिए, तो अभी मैं आपको सिर्फ सूट ही दिखाऊंगी इसका। इसकी शॉल भी बहुत ही खूबसूरत है, पिंक लाइट पिंक से कलर की है। ये इसके साथ एक इन्होंने एम्ब्रॉयडर्ड पैच भी दिया हुआ है, आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, दामन पे लगा लें या स्लीव्स पे लगा लें। इस तरह से जी ड्रेस की फुल लुक है। ये शॉल है इसकी, लाइट पिंक कलर की लाइनिंग में ही इसकी शॉल है। अब जी हम चलते हैं अपने थर्ड ड्रेस की तरफ। ये जो थोड़ा सा स्पेशल ड्रेस है क्योंकि ये मेरी फ्रेंड ने मुझे गिफ्ट किया। बहुत ही खूबसूरत फ्रेश पर्पल कलर है इसका, खद्दर का थ्री पीस ड्रेस है गुल अहमद का। इस तरह से जी इसकी फुल लुक देख लें, बहुत ही प्यारा है ये। इसका दुपट्टा जो है वो भी खद्दर का ही। अब मैं आपको खोल के दिखाती हूँ कि ये किस तरह से है। प्लेन इसके साथ ट्राउज़र है। इसकी प्राइस है जी चार हज़ार एक सौ, मतलब इकतालीस सौ का ये ड्रेस है। ये इसका प्लेन ट्राउज़र है और ये इसकी शर्ट है बॉर्डर वाली। जैसे जैसे ये मैं सारे ड्रेसेस सिलाई करती जाऊंगी, मैं साथ साथ आप लोगों के साथ डिज़ाइनिंग भी शेयर करूंगी। पहले भी मैंने जितनी भी शॉपिंग वाली वीडियोस बनाई हैं उनमें कपड़े थे, उनकी सबकी डिज़ाइनिंग मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। इस तरह से जी ये इसके साथ दुपट्टा है, बड़े फ्लावर्स वाला जो है वो शर्ट है और ये छोटे छोटे जो सर्कल्स बने हुए हैं ये इसका दुपट्टा है साथ। होप सो आप लोगों को मेरी इस तरह की वीडियोस पसंद आती हों। तो अगर आपको मेरी इस तरह की वीडियोस पसंद आती हों तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक लाजमी किया करें, कमेंट में भी बताया करें कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो जी चलती हैं अब अपने नेक्स्ट ड्रेस की तरफ। ये बीच ट्री का हमारा ड्रेस है, टू पीस फुल एम्ब्रॉयडरी वाला। इस तरह से पहले आप इसकी फुल लुक देख लें। इसके ऊपर बहुत ही नफासत के साथ बैठी बैठी एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है। ये ड्रेस है हमारा तीन हज़ार सात सौ अस्सी, शायद इस तरह कोई प्राइस है, पर ये मैंने सेल में ही लिया, मुझे ये डिस्काउंट में मिला है जी ट्वेंटी फोर या ट्वेंटी थ्री हंड्रेड का। बहुत ही रीज़नेबल मिल गया क्योंकि ये फुल एम्ब्रॉयडरी वाला ड्रेस है। इसका ट्राउज़र है प्लेन और ये इसकी शर्ट है। इसकी शर्ट पैनल्स में ही है, इन सबको जोड़ के ही फ्रंट साइड बनेगी। इस तरह से जी मैं खोल के आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ। ये इसके स्लीव्स हैं, स्किन कलर की इस पर एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है, खद्दर स्टफ़ में है ये भी।
Sale में हमें कपड़े बहुत रीज़नेबल मिल जाते हैं, जहां हमने आम दिनों में जितना हमारा बजट होता है उसमें दो ड्रेसेस लेने होते हैं, सेल में हमारे तीन भी आ सकते हैं और चार भी आ सकते हैं अगर फ्लैट फिफ्टी परसेंट सेल लगी हो तो। जिस फायर के जो मैंने ड्रेस लिए हैं ना वो फ्लैट फिफ्टी परसेंट में लिए हैं, वो आपको मैं वीडियो के एंड में दिखाऊंगी और बताऊंगी कि वो कितने के थे और मुझे कितने के मिले। काफ़ी रीज़नेबल मिल गए हैं। तो जी जितने भी आज की वीडियो में ड्रेसेस हैं ये सारे मैंने डिस्काउंट में लिए हुए हैं। साथ साथ मैंने आप लोगों को प्राइस भी बता दिया, अगर आपको कुछ भी पसंद आता है तो आप वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। होप सो आप लोगों को मिल जाए। ये है जी हमारा सफ़ायर का ड्रेस जो मैंने फ्लैट फिफ्टी परसेंट में से लिया है। ये खद्दर का टू पीस ड्रेस है, प्रिंटेड, इस तरह से इसका प्रिंट है। कैमरे में इसका कलर सही से नज़र नहीं आ रहा, पर ये लाइट पिंक कलर है। इस तरह से प्रिंटेड इसका ट्राउज़र है, साथ में इसकी शर्ट है इस तरह से। तो जी जो फ्लैट फिफ्टी परसेंट जब सफ़ायर पे सेल लगी थी, आ, मतलब with in half an hour, मतलब कि आधे घंटे के अंदर अंदर पूरी दुकान बिल्कुल खाली हो चुकी थी कि मैं उधर से एक भी सूट नहीं ख़रीद सकी। फिर ये ऑनलाइन मैंने दो ड्रेसेस जो मुझसे ऑर्डर हो सके मैंने कर दी, क्योंकि ऑनलाइन भी हर चीज़ आउट ऑफ स्टॉक हो गई थी। जब सफ़ायर की फ्लैट फिफ्टी परसेंट सेल लगती है तो ट्रस्ट मी इतना ज़्यादा रश होता है, इतना ज़्यादा रश होता है कि जैसे फ्री में कपड़े बांटे जा रहे हैं। आपके हिस्से में बहुत ही किस्मत से जो है कपड़े आपको मिल सकते हैं सफ़ायर की फिफ्टी परसेंट सेल में। तो जी ये मेरा ज़ेलबरी का ड्रेस है, ये सेल में नहीं है, ये मैंने ओरिजिनल प्राइस पे ही ख़रीदा है। इसकी ओरिजिनल प्राइस है सेवनटीन नाइन्टी, मतलब अठारह सौ इसकी प्राइस है। टू पीस ड्रेस है, खद्दर का ही है। ज़ेलबरी पे कभी भी सेल नहीं लगती क्योंकि ये वैसे ही इनके ड्रेसेस बहुत रीज़नेबल से होते हैं, इनकी प्राइसेस ज़्यादा हाई नहीं होती, नॉर्मल सी होती हैं। तो जी ये इसका प्रिंटेड ट्राउज़र है और ये इसकी शर्ट है। सफ़ायर पे जिस दिन सेल लगनी थी, क्योंकि ऑनलाइन एक दिन पहले लगती है और स्टोर्स पे एक दिन बाद लगती है। जब ऑनलाइन लगी थी तो मैंने दो सूट उधर से ऑर्डर कर लिए थे और जब मैं सुबह गई हूँ जी सफ़ायर पे, क्योंकि सफ़ायर की जो शॉप है वो खुल जाती है सुबह नौ बजे, मैं साढ़े नौ बजे उधर पहुँची हूँ और पूरी दुकान खाली थी, मतलब कि आधे घंटे के अंदर अंदर उधर से कुछ भी नहीं मिला मुझे कि मैं सिर्फ एक ड्रेस ही ले लूँ। मुझे कुछ भी नहीं मिला, मैं खाली हाथ वापस आ गई थी बहुत ही दुखी होके। तो जी ये मेरी बहुत ही दुखी सी कहानी मैंने आपको सुनाई है। ये भी ज़ेलबरी की शर्ट है, ये भी सेल में नहीं है, ये भी ओरिजिनल प्राइस में है। ये नौ सौ नब्बे मतलब एक हज़ार की इस तरह से शर्ट है। ये वाइट ट्राउज़र के साथ पहनी भी बहुत ही अच्छी लगेगी। खद्दर स्टफ़ है इस शर्ट का भी। मेरे जो मोस्टली कपड़े होते हैं वो खद्दर के ही होते हैं, क्योंकि दिसंबर और जनवरी में ज़्यादा ठंड होती है तो ज़्यादा ठंड में खद्दर या वूल के कपड़े मुझे ज़्यादा अच्छे लगते हैं, क्योंकि जो लीनन स्टफ़ होता है वो थोड़ा सा ठंडा लगता है और वो नॉर्मल मौसम में ज़्यादा बेस्ट रहता है। इतनी सर्दी में लीनन का कपड़ा अच्छा नहीं लगता मुझे पहना हुआ, हर एक की अपनी अपनी चॉइस होती है। तो जी इस तरह से ये हमारी शर्ट थी। अब ये जो शर्ट है ये भी मैंने सफ़ायर से ही ली थी। ये भी फ्लैट फिफ्टी परसेंट पे मुझे मिली है। वैसे ही ये वन थाउजेंड की शर्ट थी और जी जो है ये मुझे मिली है पाँच सौ की। मतलब कि आजकल बाज़ार से भी पाँच सौ की शर्ट नहीं मिलती और ये मुझे सफ़ाई की शर्ट पाँच सौ की मिली है। इसका प्रिंट मुझे बहुत ही प्यारा लगा है। और जो मैंने पहले आपको सफ़ाई का सूट दिखाया टू पीस, उसकी ओरिजिनल प्राइस थी पच्चीस सौ और वो मुझे फ़्लैट फिफ्टी में मिला था साढ़े बारह सौ का। मतलब हाफ़ प्राइस पे वो मुझे मिला था। अगर अब हम बाज़ार से भी कपड़े लेने जाते हैं तो दो हज़ार अठारह सौ से कम आपको आम टू पीस सूट नहीं मिलता। और शर्ट जो है वो मोस्टली आप बाज़ार से भी वन थाउज़ेंड की ही मिलती है और ये मुझे पाँच सौ की मिली थी सफ़ायर से फ्लैट फिफ्टी परसेंट में से। और जी ये देखें, अब एंड में मैं आपको सारे खलारे दिखाती हूँ जो मैंने डाले हैं। ये सारे मैंने खुद समेटने हैं। आप लोगों ने तो बहुत मज़े से सारी वीडियो एंजॉय कर लिया। अब इनको तय करने में जो मेरा टाइम लगना है तो देखें जी कितनी मेहनत होती है एक वीडियो बनाने में। और आप लोग लाइक बिल्कुल नहीं करते, कमेंट भी नहीं करते, आप लोग का सिर्फ एक मिनट लगता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।